एक बार की बात है, एक चील की दोस्ती एक लोमड़ी से हो गई। दोनों एक दूसरे के साथ बहुत खुशी खुशी रहने लगे। जल्द ही दोनों बेहद करीब आ गए। वे इतने करीब आ गए कि उन्होंने एक दूसरे के बगल में घर बनाने का फैसला किया। चील ने अपना घोंसला उन झाड़ियों के पास बनाया जहाँ लोमड़ी रहती थी। वे एक साथ काफी खुश थे। समय बीतता गया और दोनों दोस्तों के अपने अपने बच्चे हो गए। वे अपने बच्चों से बहुत प्यार करते थे। एक दिन लोमड़ी ने अपने बच्चों को झाड़ियों में छोड़ दिया और उसने अपने बच्चों से वादा किया, मैं जल्द ही वापस आऊँगी। मुझे कुछ खाने की तलाश करनी होगी। इतना कहकर वह शिकार की तलाश में निकल पड़ती है। जब माँ लोमड़ी दूर थी, चील के बच्चों को भूख लगी। चील ने उदास होकर सोचा, लेकिन मेरे पास उन्हें खिलाने के लिए कोई भोजन नहीं है। बहुत कोशिश करने के बाद भी उसे कुछ नहीं मिला। तभी दुष्ट चील आसपास खेल रहे लोमड़ी के एक बच्चे को देख लेता है। चील के बच्चे भूख से रो रहे थे। चील ने सोचा, मुझे इसमें से एक शावक को अपने बच्चों को खिलाना चाहिए। चील ने फैसला किया और एक को लेने के लिए झपट्टा मारा। चील ने अपनी ही सहेली के एक बच्चे का शिकार कर अपने बच्चों को खिला दिया। जब लोमड़ी की माँ वापस लौटी तो उसने देखा कि चील अपने बच्चों को मेरे ही बच्चे की मार कर खिला रही है। सब देखकर लोमड़ी बहुत आहत हुई और वह रोते हुए चील से पूछती है, क्या कर डाले बेचारी माँ लोमड़ी का दिल टूट गया था और वह दर्द में थी। लोमड़ी रोते हुए बोली, तुमने एक दोस्त, एक अच्छे दोस्त को धोखा दिया है। वह अपने बच्चों को लेकर चील से दूर चली गई। दोस्त से धोखा मिलने के बाद भी लोमड़ी ने कभी अपने दोस्त का अहित नहीं चाहा। वह एक अच्छी दोस्त थी, लेकिन ईश्वर की कुछ और ही योजना थी। एक दिन जब चीलों को भूख लगी तो चील माँ फिर शिकार के लिए निकल पड़ी। इस बार वह पास के गाँव में गई। उसने सोचा, मुझे यहाँ निश्चित निश्चित रूप से आसान शिकार मिल जाएगा। जल्द ही उसे एक मरी हुई बकरी का एक बड़ा टुकड़ा मिला, जिसे उसने झट से उठाया और वापस उड़ गई। लेकिन जैसे ही चील ने बच्चों को खिलाने के लिए उसे अपने घोंसले में रखा, घोंसले में आग लग गई और उसमें से एक चील मर भी गया। बेचारी चील का दिल टूट गया था और वह दर्द में थी। उस दिन लोमड़ी उधर से गुजर रही थी। उसने चील को घोंसले में आग लगी देखी। लोमड़ी ने चील से कहा, ईश्वर ने तुम्हें एक प्रिय मित्र को धोखा देने का सजा दी है। उसने भारी मन से कहा और वहाँ से चली गई। वह नहीं चाहती थी कि उसकी सहेली को भी बच्चे को खोने का वही दर्द झेलना पड़े, लेकिन यह ईश्वर का न्याय था। ईश्वर ने उसे दंडित किया जो कि वह इस दंड का पात्र था। इस कहानी से हमें ये सीख मिलती है कि कभी भी अपनी ज़रूरत को पूरा करने के लिए दूसरों का नुकसान नहीं करना चाहिए।